Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज हम बात करेंगे Ultizyme Capsule के बारे में। इस video में जानेंगे Ultizyme Capsule की संपूर्ण जानकारी, जिसमें जानेंगे इसकी मार्केट प्राइस क्या है, इसकी composition क्या है, इसे किन किन बीमारियों में use कर सकते हैं, साथ में जानेंगे इसके dose, side effects और कुछ सावधानियों के बारे में। तो फ्रेंड्स, आप इस video में अंत तक बने रहिए ताकि आपको Ultizyme Capsule की संपूर्ण जानकारी प्राप्त हो सके। फ्रेंड्स, Ultizyme Capsule जो है एक Digestive enzyme दवा है जो मुख्य रूप से भोजन को यानी खाने को पचाने में मदद करता है, ब्रेक डाउन करने का काम करता है, भोजन को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ने का काम करता है और यह भूख को भी बढ़ाता है। यह capsule जो है मेडली फार्मास्यूटिकल्स कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है और इसकी प्राइस की बात करें तो सौ रुपया है, जिसमें आपको दस capsule मिल जाएगा। इसके एक स्ट्रिप में दस capsule आता है। और इसकी composition की बात करें तो इसके अंदर alpha galactosidase जो है एक सौ पचास मिलीग्राम है, अल्फा एमाइलेज पचास मिलीग्राम है, प्रोटीज पच्चीस मिलीग्राम है। और इसकी composition की बात करें तो इसके अंदर alpha galactosidase जो है एक सौ पचास मिलीग्राम है, अल्फा एमाइलेज जो है पचास मिलीग्राम है, प्रोटीज जो है पच्चीस मिलीग्राम, लैक्टेज जो है सात मिलीग्राम और लाइपेज जो है तीन मिलीग्राम मिल जाएगा। ये मेन इंग्रेडिएंट है। फ्रेंड्स, ये सभी जो है पाचक एंजाइम है, Digestive enzyme है, जो बेहतर पाचन में सहायता करता है और बॉडी की भूख को भी बढ़ाते हैं। यह स्टार्च, शर्करा, वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, फाइबर और लैक्टोज को तेजी से ब्रेकडाउन यानी टूटने में मदद करता है ताकि भोजन जो है ठीक से पच सके। और इसमें जो है एमाइलेज जो है स्टार्च को टूटने में हेल्प करता है, ब्रेक डाउन करने में मदद करता है और जो प्रोटीज है ये प्रोटीन के ब्रेक डाउन में हेल्प करता है और इसमें लाइपेज जो है ये लिपिड के ब्रेक डाउन में मदद करता है। और इसके use की बात करें तो जैसे कि ये एक digestive enzyme capsule है तो डाइजेशन से रिले, रिलेटेड जो प्रॉब्लम होता है उस कंडीशन में इस capsule का use किया जाता है। जैसे में अपच हो गया हो, किसी का खाना नहीं पचता हो या भूख नहीं लगता हो, पाचन संबंधी रोग हो गया हो, डाइजेस्टिव डिसऑर्डर हो गया हो, जिसके कारण पेट में जो है खाना न पचने के कारण पेट में दर्द रहता है, गैस बनता है, या भूख नहीं लगता हो, या पेट फूला फूला रहता हो, भरा भरा सा रहता हो, या सर्जरी ऑपरेशन के बाद डाइजेस्टिव इशू हो गया हो, तो उस कंडीशन में जो है Ultizyme Capsule का use किया जाता है। या जिनकी डाइजेशन कमजोर है यानी उसको मजबूत करने का काम करता है, जिनकी पाचन शक्ति जो है कमजोर है उसको मजबूत करने का भी काम करता है। ये भोजन के बाद भी अगर पेट में गैस बनता हो तो उस कंडीशन में इस capsule का use किया जाता है।
और इसके dose की बात करें तो एडल्ट में जो है एक एक capsule सुबह शाम ले सकते हैं। आप इसे दो सप्ताह तक ले सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा एक मंथ तक, एक महीने तक ले सकते हैं। आप इसे खाली पेट या खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं। आप इसे ठंडे पानी या गुनगुने पानी के साथ, किसी भी पानी के साथ ले सकते हैं। और बच्चों की बात करें तो बच्चों में इस capsule का use न करें। और side effects की बात करें तो डायरिया होना, दस्त लगना, पेट में दर्द होना, Nausea Vomiting हो सकता है या पेट में कब्ज बनना, पेट में सूजन या स्किन रेसेज हो सकता है। इसके अलावा भी कुछ और side effects देखने को मिलता है तो आप जो है Ultizyme Capsule का use जो है इसका use करना बंद करें और अपने नज़दीकी डॉक्टर से जरूर दिखाएं। और इसकी सावधानी की बात करें तो यदि किसी व्यक्ति को पेनक्रियाज में यानी अग्नाशय में जो है सीवियर स्वेलिंग आ गया हो, सूजन हो, तो उस कंडीशन में इस capsule का use ना करें। बच्चों में भी इस capsule का use न करें। इस capsule को लेने के बाद अल्कोहल भी कभी भी नहीं लेना चाहिए, शराब का सेवन नहीं करना चाहिए। प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में डॉक्टर की सलाह से ही इस capsule का use कराएं। और इस capsule में उपस्थित इंग्रेडिएंट से अगर किसी व्यक्ति को एलर्जी हो तो उस कंडीशन में भी Ultizyme Capsule का use नहीं करना चाहिए। यदि किसी प्रकार के एलर्जी दिखता है इस capsule को लेने के बाद तो आप अपने डॉक्टर से सलाह जरूर लें और इस capsule का ओवरडोज न ले और इसे ज्यादा दिनों तक use भी न करें। तो फ्रेंड्स, ये था Ultizyme Capsule की संपूर्ण जानकारी। आपको कैसी लगी कमेंट में जरूर बताइए। मेरे channel पे पहली बार आए हैं तो channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस video को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि और किसी के भी काम आ सके।